हेलो एप्रीवन कैसे आप सभी बहुत बहुत स्वागत है आप सबीका जैसा उपर वैसा नीचे जैसा भीतर वैसा बाहर जी हां दोस्तों मैं बात कर रहा हूं एक ऐसी बुक के बारे में जो की आपकी लाइफ को पूरी तरीके से बदल देगी और इस बुक का नाम है दस सीक् होगा सिक्रेट का मतलब होता है रहस्य कुछ रहस्य जो कि हर इंसान नहीं जानता और अगर आप उसे समझाने की कोशिश भी करेंगे तो भी वह समझने पाएगा मैं एक बार एक डॉक्टर के पास गया था बहुत बड़े डॉक्टर के पास तो मुझे उस समय बहुत ज्या तो आपको यह बता हुगा कि यह जो आपके साथ प्रॉब्लम हो रहे हैं यह पहले दिन हुई होगी दूसरे दिन हुई होगी तीसरे दिन तो आपके दिमाग में खयाल आया होगा कि या कल सरदर्द हुआ था क्योंकि पिछले तीन दिन से होगा तो आज फिर होगा और फिर उबाओ और ऐसे करते करते वह बढ़ता गया तो आप ने एक नेगेटिव फ्रिक्वेंसी बना ली है आपको इसको पॉजिटिव करना पड़ेगा तो पहला ऑप्षन तो यह है या तो यह इलाज आप कर सकते हैं या फिर मैं आपको टेबलेट लिखके देता हूं लेकिन यह गूलियां जो है यह जब तक चलती रहेगी त क्योंकि इतना बड़ा डॉक्टर इस बात向 बीआ है उसने बात हो बताई कि इतने सार जो लोग हैं इन लोगों को यह यह आपका काम जल्दी कर दिया वाकिन सब के मुझे बोली यह लिखनी बड़ेगा तो सिक्रेट जो कि हर आगमी नहीं जानता है वो इस बुप के अंदर पुरा दिया हुआ है आप इस बुप को जरूर पड़ें कुछ बातें जो कि आपके लिए को ज़्यादा इंपोर्टेंट है वो मैं शॉट में आपको बता रहता हुँ जीवन में जेसा इंग में आपको एक स्टोरी बताई कि मेरे साथ ऐसा हुआ कि पहले दिन हैडिक वगा दूसरे दिन हुआ तीसरे दिन हुआ तो इसी ताइप से जब आप उड़ते हैं सुबर-सुबर और इत्ली देर में क्या होता है कि मानलो आपका कुछ भी काम करते करत आप सबजी काट रहे हैं और प्रिक्वेंसी बनती है कि आज तो दीन ही खराब है तो आपने उड़ते से जब आपके उंगली कटी तो आपने पहला विचाल आपके मन में आया कि आज तो मेरा दीन ही खराब है इसके बाद में जब आप अब आपने आप यह सूच लिया अब प्रिक्वेंसी बनेगी फिर आपके साथ कुछ गलत होगा पता चला पानी का जो है बाल्टी वगेरा उठा कर रख रहे हैं और वो पता चला कि वो गिल गई अब आपकी फ्रिक्वेंसी बनती जाएगी और आपका पूरा दिन ऐसा ही निकलेगा लेकिन जब आपकी उंगली कटी उसी टाइम अगर आप दोते हैं कि यह ठीक है हो जाता है काम करेंगे तो आपकी फ्रिक्वेंसी फिर पॉजिटिव बनना शुरू हो जाएगी हमारी पूरी लाइफ में ऐसा होता है कि कुछ हमारे साथ गटना गटित हो जाती है कुछ भी तो हम उसको हमारे लाइफ से जोड़ लेते हैं कहीं कहीं हम कहते हैं कि यार मेरे तो लाइफ ही खराब है मेरा तो जीवन ही खराब है मेरे साथ तो हमेशा ऐसा ही होता है आप में देखा हुगा कई साही लोग ऐसा बोलते हैं कि मेरा मेरे साथ तो एसा होता है तो यह हो क्यो रहा है क्योंकि आप एक फ्र रहे हैं हर एक sentence का आपको ध्यान लखना पड़ता है because word is power कई बार आप कुछ ऐसे लोगों से मिलते हैं जो कि आपको नकारात्मग बाते बोलते हैं तो अगर आपको लगता है कि यह कुछ नेगेटिव बात बोल रहा है तो आपको उनसे दूरी बना लें चाहिए क्योंकि word is power शब्दों में शक्ति होती है और वो भी दूसरे लोग जो हमको शब्द कहते हैं उनमें ज्यादा ही शक्ति होती है हम लोग हमारी बात कम मानते हैं लेकिन जो कोई दूसरा जब कुछ कहता है तो हमको ज़्यादा सही लगती है यह कह रहा है मतलब सही है तो इसलिए हमेशा आपको लाइफ में पूरी लाइफ में इन चोटी चोटी बातों का ध्यान लखना पड़ता है कि लोग मुझे क्या कह रहे हैं या मैं अपने सब्सक्राइब जीता जा रहा है चलता जा पता ही नहीं आप ने उसको डोग में जोटी जा रहे हैं कराएब वेटिव प्रटन के क्लिक चम متना फूइन चेंगे तो आपके लाइफ में चेंजस आएगी काफे साए लोग उसे सुन रहे हैं यूंकि मैं उसको देखता हैं उस उन्हें affirmations का यूज किया है, जैसे कि मैं एक बहुत अच्छा इंसान हूँ, मैं हमेशा positive सोंचता हूँ, मैं किसी के बारे में गलत नहीं सोंचता हूँ, अगर कोई व्यक्ति मेरे साथ कुछ गलत करता है तो मैं उसे माफ करता हूँ, तो यह जब आपकी दिमार, जब आपका अचेतनमन एकसरप कर लेगा, तो दिरे दिरे आपकी लाइफ बूरी तरीके से बदल जाएगा, तो आई होब कि आपको यह चीज समझ में आई होगी, तो दरहसी कि यह बूप मेरे पास भी है, और इसकी कुछ बाते मैं आपको बतारता हूँ, जैसे आपकी विचार और भा भावनात्मत रूप से नहीं चुड़ते हैं, आप उससे केवल बोल देते हैं, कि लॉप पास हो जाएगा, ऐसे नहीं होता है, भावनात्मत रूप से जुनना पड़ता है, कि मैं पास हो चुका हूँ, और हो सके तो आप मिठाई का डबबा भी ले जाके और कोलोनी में बा पाते हैं, तो रहस यही है, कि हमेशा युनिवर्स को पॉजिटिफ रिक्वेंसी आपको बेजना है, अगर आप पॉजिटिफ रिक्वेंसी बेजेंगे, तो एक दिन आपकी जीवन में जरूर चेंज़े साओ, आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ये बार मैं भी आपको बताई, आपको वो चीज मिल रही है, जिसके बारे में आप क्या कर रहे हैं, जिसके बारे में आप महसूस कर रहे हैं, आपको वो नहीं मिल रहा है, इसलिए घटनाय बार-बार होती है, अगर आपका दिन अच्छा शुरू होता है, तो आप सुखत तो काफी सारी चीज़े इसमें अच्छी दीर हुई है जब आप रहसी का प्रयोग करने लगेंगे तो जिंदिगी सच्मुद जबरजस्त बन सकती है और इससे बनना चाहिए क्योंकि यह जरूरी है गाइस हमको जीवन मिला है यह ऐसा नहीं कि बार-बार मिलता रहेगा यह ज फिलता है उनकी लाइब में उनकी लाइब में आपको चाहँ थान के लिए यह जैसे आपके दुख और आपके शुक आत्मी दुक है आ बच शुक है आप सुख कैते हूं GOAL रावसी दूख का डिये वो अपन स्वह चुनते ना बोले कि मैरे सारे सुक तेर हो जाए हैं एंगुठ नोसकर प्रफ्फर की अगर उसके लग गया तो तो दर्द उसको होना है और जितने भी दूसरे दर्थ सब उसको ही होगए आपको आपका सुख मिलेगा तो इसलिए आप जीवन की आपको लेनी पड़ेगी आपकी रिस्पॉंसिबल है और आपको ही इसे बतलना पड़ेगी वीडियो के सा लगा कमेंट करके जरू बताएं और आप सभी का में तहे दिल से धनिवाद करता हूं कि आपने दस हजार सब्सक्राइबर्स के पास पहुचा दिया है और 9950 हो चुके हैं केवल 50 सब्सक्राइबर्स और करना है तो यह आपकी ही जम्मेदरी है गाईस इसी प्रकार के वीडियो में आपके लिए लाता रहूँगा तो अपने दोस्तों तक रिश्टेदारों तक शेयर करें औ करें और कमेंट सब्सक्राइबर्स करें तक शेयर करें और कमेंट सब्सक्राइबर्स